दोस्तों, ये video an elegy written in country churchyard का पार्ट टू है, जिसका पार्ट फ़र्स्ट मैं पहले अपलोड कर चुका हूँ। अगर आपने नहीं देखा है तो ऊपर लिंक आ रही है, इस पर क्लिक करके देख लीजिए। इस वीडियो में हम लोग इस पोएम के 11 से लेकर के 20 तक के स्टेंजाज को देखेंगे और बहुत ही अच्छी तरह से समझाऊँगा दोस्तों। मेरे ख्याल से मुझे थोड़ा अलग तरीके से इस पोएम को समझाना चाहिए, आगे के जो स्टेंजाज बचे हुए हैं, क्योंकि पिछली वीडियो में मुझे लगता है कि मैं अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे सका। क्योंकि अगर मैं किसी पोएम को समझाते हुए पहले इंग्लिश बोलता हूँ, फिर हिंदी बोलता हूँ तो बीच में कनेक्शन टूट जाता है। समझ में आने वाली चीज़ भी समझ में नहीं आती। इस वीडियो में मैं ऐसा करूँगा कि किसी भी स्टेंजा को समझाने से पहले पहले मैं उस पूरे स्टेंजा को डिस्कस करूँगा। उसके बाद उस स्टेंजा में जो वर्ड्स होंगे, उसका मीनिंग बताऊँगा। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो। दोस्तों, ये ग्यारहवां स्टेंजा है इस पोएम का। इससे पहले दसवें स्टेंजा के अंदर हम लोगों ने क्या डिस्कस किया था कि गाँव के जब साधारण लोग मरते हैं तो उनकी कब्रों पर कोई भी ट्रॉफीज वगैरह नहीं लगाता। उनकी याद में कोई शोक गीत नहीं गाए जाते। तो ये ग्यारहवें स्टेंजा में उसी चीज़ को कंटिन्यू किया जाता है। इसमें Thomas Gray क्या बोलते हैं कि कोई फैंसी बढ़िया दिखने वाला कलश। कलश का मतलब समझ में आ गया होगा आपको, अस्थियाँ रखी जाती है जिसमें। क्या कोई फैंसी दिखने वाला बढ़िया सा कलश या फिर कोई आधी मूर्ति इनकी कब्र पर लगा दी जाए, इन गाँव वालों की कब्र पर लगा दी जाए, जैसे अमीरों की कब्र पर लगाई जाती है, इनको याद करने के लिए तो क्या ये चीजें मरे हुए शरीर में वापस साँसें ला सकती है? नहीं। या फिर इनके ऑनर में कुछ कहा जाए तो क्या वो चीज इनकी साइलेंट डस्ट को भड़का सकती है? नहीं। या फिर कोई चापलूसी की जाए जो इनके डल ठंडे पड़े हुए कानों को खुश कर सके, जो अब मर चुके हैं? नहीं, ऐसा भी नहीं हो सकता। तो ये ऐसे सवाल पूछ रहा है यहाँ पे Thomas Gray जिसके जवाब उसको नहीं चाहिए। अगर कोई पोएट ऐसे सवाल पूछता है अपनी पोएट्री के अंदर तो इस टाइप के क्वेश्चंस को हम बोलते हैं रिटोरिकल क्वेश्चंस। तो ये चीज याद रखना, ऐसे सवाल जिनके जवाब पोएट को नहीं चाहिए होते तो ऐसे सवालों को हम बोलते हैं रेटोरिकल क्वेश्चंस। अब बारहवें स्टेंजा में क्या बोला जाता है? परहैप्स ये लोग जो एक नेग्लेक्टेड सी जगह पर लेटे हुए हैं। नेग्लेक्टेड स्पॉट का मतलब है ऐसी जगह जिस पर कोई ध्यान नहीं देता, तो ऐसी जगह ये लोग लेटे हुए हैं। तो इनमें से कुछों के दिल कभी प्रेग्नेंट मतलब full of, full of passion से भरे रहे होंगे। प्रेग्नेंट मतलब फुल ऑफ और सेलेस्टियल फायर मतलब पैशन, फुल ऑफ पैशन से भरे रहे होंगे इनमें से कुछ लोगों के दिल जो यहां पर लेटे हुए हैं इस नेग्लेक्टेड सी जगह पर। अब ये वाली लाइन का मतलब यह है कि क्या पता इनमें से कुछ लोगों के हाथ एम्पायर करने के लिए, रूल करने के लिए बने थे। दोस्तों यहां पे स्वेड का मतलब है शासन करना, अपना बोलबाला करना।
या फिर इनमें से कुछ के हाथ लायर बजाने के लिए हों। लायर का मतलब दोस्तों वीणा। तो ओवरऑल यहाँ पे पोएट कह रहे हैं कि क्या पता इनमें से कौन किस चीज़ के लिए बना हो, लेकिन अभी फिलहाल यहाँ पे सब के सब इस नेग्लेक्टेड सी जगह पर लेटे हुए हैं। आगे बोलते हैं पोएट, लेकिन नॉलेज ने भी इन लोगों के लिए अपनी आंखें नहीं खोली। मतलब नॉलेज के पन्ने कभी इनके सामने नहीं खुले। अमीर लोग जो अपना टाइम बर्बाद करते हैं, लेकिन ये लोग जो कब्रों में हैं, इनको तो कभी एक्सेस भी नहीं मिली, कभी पहुंच ही नहीं हुई इनकी नॉलेज तक। क्यों पहुंच नहीं हुई इनकी? आगे वाली लाइन में बताते, तीसरी लाइन में, क्योंकि क्योंकि इनकी गरीबी, पेन्यूरी, पेन्यूरी मतलब गरीबी, वो इनको हमेशा रिप्रेस करती थी, दबाती थी इनकी नोबल रेज को। उस गरीबी ने हमेशा इनकी नोबल रेज को दबाया है। इनकी सोल में जो करंट था, जीनियल करंट था, उसको जमा दिया इनकी गरीबी ने। फिर आगे बोलते हैं कि फुल मैनी, फुल मैनी यहाँ पे मतलब है लॉट्स ऑफ, बहुत सारे प्योर और निर्मल जेम्स। जेम्स का मतलब हीरे मोती समुद्र के अंदर होते हैं ना, वो समुद्र की डार्क गहराइयों के अंदर, केव्स में, गुफाओं के अंदर छुपे रहते हैं। ऐसे कुछ फूल भी होते हैं जो बड़े खूबसूरत होते हैं। ऐसे फूल उगते हैं जो बहुत ही खूबसूरत होते हैं, लेकिन इसके बावजूद दुनिया की नज़रों से वो अनदेखे रह जाते हैं, अनसीन रह जाते हैं। और अपनी उस स्वीटनेस को, अपनी उस खुशबू को वो कहाँ वेस्ट कर देते हैं? रेगिस्तान की हवा में। रेगिस्तान में भी तो खूबसूरत खूबसूरत फूल उगते हैं, जबकि उनको कोई देखता भी नहीं है। और हीरे जो बहुत ही खूबसूरत रहते हैं वो समुद्र की गहराइयों में रहते हैं, उनको भी कोई नहीं देखता। वैसे ही ये गांव के लोग, इनमें भी कोई ना कोई टैलेंट रहा होगा। अब इनमें से कुछ विलेजर्स हैम्पटन की तरह रहे होंगे। अब दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको जॉन हैम्पटन के बारे में बताता हूँ। हैम्पटन दोस्तों एक पॉलिटिशियन था, एक प्यूरिटन पॉलिटिशियन, जिसने चार्ल्स फर्स्ट की पॉलिटिक्स का विरोध किया था निडर होकर के, साहस के साथ में। तो यहाँ पे जो विलेजर्स लेटे हुए हैं वो भी हैम्पटन की तरह रहे होंगे, एकदम निडर, जिनके सीने में कोई खौफ नहीं था और अपने गांव में किसी अत्याचार के खिलाफ ये खड़े हुए होंगे। टायरेंट का मतलब होता है कोई अत्याचार करने वाला। या फिर कुछ विलेजर्स जो यहाँ पर रेस्ट कर रहे हैं वो पोएट मिल्टन की तरह रहे होंगे, जॉन मिल्टन की तरह। जॉन मिल्टन जो दुनिया को अपनी प्रतिभा इतनी नहीं दिखा सके। Thomas Gray बोल रहे हैं कि म्यूट रह गई उनकी ग्लोरी जॉन मिल्टन की, वो और भी बहुत कुछ दिखा सकते थे वो दुनिया को। तो कुछ विलेजर्स उनकी तरह भी रहे होंगे, तो कुछ क्रॉमवेल की तरह रहे होंगे। क्रॉमवेल भी एक हिस्ट्री का कैरेक्टर है जो इतना जाना माना नहीं है, इतना पॉपुलर फिगर नहीं है, लेकिन वो एकदम गिल्टलेस था।
था, उसने भी चार्ल्स फर्स्ट की नीतियों का विरोध किया था। तो वो विलेजर्स भी हैम्पडन, मिल्टन या फिर क्रॉमवेल हो सकते थे। आगे वाले सिक्सटीन स्टेंजा में बोलते हैं जब सिनेट्स, सिनेट्स का मतलब पॉलिटिशियंस, पॉलिटिशियंस जब कमांड देते हैं तो उनकी वाहवाही होती है। यहाँ पे एप्लाउज वर्ड का मतलब है उनकी वाहवाही होती है। तो वो वाहवाही इन विलेजर्स को नहीं मिल सकी, क्योंकि इनमें से कोई भी उस सीनेट का मेंबर नहीं था, क्योंकि इनकी ज़िंदगी में जो दर्द था उसने इनको तुच्छ बना दिया और ये अपने स्माइलिंग लैंड के लिए कुछ नहीं कर सके और अपने देश की आंखों में अपने खुद के लिए इतिहास नहीं पढ़ सके। मतलब ये इतिहास में कुछ नहीं कर सके क्योंकि इनकी सिचुएशंस ने इनको रोक कर रखा था। ये अगले स्टेंजा में बोल रहे हैं Thomas Gray कि उनकी सिचुएशन ने उनको रोक करके रखा था, नहीं तो उनके अंदर भी जो वर्च्यू थी वो भी ग्रो हो जाती, लेकिन इनकी सिचुएशन ने इनको रोक करके रखा था। दोस्तों यहाँ पे सरकमस्क्राइब्ड का मतलब है किसी को रोक कर रखना, किसी पर प्रतिबंध लगाना। तो ये तो अपनी वर्च्यूज को तो ग्रो कर नहीं सके, बल्कि ये तो बेचारे कोई क्राइम भी नहीं कर सके, नहीं तो उससे ही कोई इनको जान लेता, लेकिन ये तो बेचारे क्राइम भी नहीं कर सके। इन्होंने कोई थ्रोन यानी कि राजगद्दी पाने के लिए कोई खून नहीं बहाया। दोस्तों ये जो वर्ड है स्लॉटर, इसका मतलब है किसी को मारना, किसी का वध करना, संहार करना किसी का। तो इन्होंने किसी का संहार नहीं किया, किसी को मारा नहीं थ्रोन पाने के लिए, राजगद्दी पाने के लिए, किसी का खून नहीं बहाया और इंसानियत के लिए अपनी दया के दरवाजे कभी बंद नहीं किए, अपनी दया के दरवाजे इंसानियत के लिए कभी बंद नहीं किए। आगे वाले स्टेंजा में पोएट बोलते हैं कि जब ये विलेजर स्ट्रगल करते थे तो इनको बड़ा कष्ट होता था, दर्द होता था, तो ये इस बात को, इस सच को छुपाते नहीं थे। और अगली लाइन में बोलते हैं वो कभी शर्म महसूस नहीं करते थे, वो कभी अपनी फीलिंग्स को छुपाते नहीं थे। और इन आगे वाली लाइनों में बोल रहे हैं कि उन गरीबों के पास इतना टाइम नहीं था कि वो जाकर अमीरों की लग्जरी और प्राइड की चापलूसी करें, गीत गा गा कर, गाने गा गा कर। ये जो लास्ट लाइन है इसका मतलब समझो, ये स्वर की देवी के सामने अगरबत्ती जलाकर अमीरों के लिए गीत नहीं गाए इन लोगों ने कभी। म्यूज़ का मतलब स्वर की देवी, किंडल्ड मतलब जलाना, इंसेंस मतलब अगरबत्ती, अमीरों की लग्जरी और प्राइड के लिए। स्ट्रगलिंग पैंग्स का मतलब स्ट्रगल करने से जो कष्ट होता है, जो दर्द होता है, उसके लिए कहा है। ये 19 स्टेंजा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको ढंग से सुनना। यहाँ दोस्तों, यहाँ पे 19वें स्टेंजा में बोल रहे हैं कि शहरों की पागल जनता से, शोर शराबे से बिल्कुल एकदम दूर, पैसा कमाने के लिए वो घटिया बदनाम काम नहीं करते थे। इग्नोबल का मतलब घटिया और बदनाम काम, स्ट्राइव का मतलब संघर्ष, तो वो घटिया काम करने के लिए संघर्ष नहीं करते थे। Far from the madding crowd, दूर रहते थे वो शहर की पागल जनता से। उनकी इच्छाएं बिल्कुल सादी थी, सीधी थी, सोबर थी, और उन्होंने कभी भी पैसा कमाने के लिए भटकना नहीं सीखा था। स्ट्रे का मतलब भटकना। एकदम शांत और एकदम कूल ज़िंदगी जीते थे। सिक्वेस्टर सिक्वेस्टर का मतलब एकांत में रहना, ज़िंदगी जीना पसंद करते थे। और वो अपने रास्ते में कुछ ऐसे तत्व रखते थे जो नॉइसलेस हों। अब दोस्तों यहाँ पे मैंने 19वें स्टेंजा को स्पेशल इसलिए कहा है क्योंकि यहाँ पे जो फर्स्ट लाइन है far from the madding crowd, मैंने कुछ दिनों पहले एक नोवेल डिस्कस की थी थॉमस हार्डी की, far from the madding crowd. दोस्तों थॉमस हार्डी ने अपनी नोवेल का जो टाइटल है far from the madding crowd, वो इसी पोएम से उठाया है। वो भी एक अच्छी नोवेल है, उसको टाइम मिले तो पढ़ना जरूर। अब ये बीसवां स्टेंजा है, इसमें पोएट क्या बोल रहे हैं, लेकिन फिर भी इन लोगों की एक इच्छा थी, जहां भी इनको दफनाया जाए ये खुद को इंसल्ट से प्रोटेक्ट करना चाहते थे। कम से कम मरने के बाद तो हमको रौंदा ना जाए। इनकी बोन्स को, इनकी हड्डियों को, आगे वाली लाइन में बोल रहे हैं, भले इनकी कब्रों पर कोई ट्रॉफीज नहीं लगी हुई, लेकिन कम से कम इनकी कब्रों को प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ चीज़ें लगाई हुई है। कुछ मेमोरियल्स हैं, वो भले ही कोई फैंसी मार्बल से नहीं बने हुए, कुछ शेपलेस मूर्तियां बनी हुई है जिन पर कुछ देहाती टाइप की लाइनें लिखी हुई है, राइम्स लिखी हुई है, जिससे कल को कोई उनकी कब्रों के पास से गुजरे या फिर उनकी कब्रों के पास में बैठे तो कम से कम आह तो भरेगा, उनको ट्रिब्यूट करने के लिए कम से कम आह तो भरेगा। तो एक इच्छा थी कम से कम इन विलेजर्स की कि इनको इंसल्ट, मरने के बाद इंसल्ट से प्रोटेक्ट।